हिंदू धर्म में Multiverse का कंसेप्ट काफी जटिल है और धर्म की ब्रह्मांड संबंधी और दार्शनिक शिक्षाओं के साथ जुड़ा हुआ है। जबकि हिंदू धर्मग्रंथ और दर्शन स्पष्ट रूप से Multiverse शब्द का उपयोग नहीं करते हैं, उनमें ऐसे विचार शामिल हैं जिनकी व्याख्या इस तरह से की जा सकती है जो कई ब्रह्मांडों या paralleluniverses का वर्णन करते हैं। हिंदू धर्म में ब्रह्मांड के केंद्रीय विचार अलग अलग तरह के लोकों का वर्णन करते हैं। इन लोकों में अलग अलग तरह के प्राणी निवास करते हैं और इन्हें अक्सर परस्पर एक दूसरे से connected दर्शाया गया है। आइए जानते हैं इन लोकों के बारे में। सबसे पहले भूलोक, यह वह सांसारिक क्षेत्र है जहां मनुष्य निवास करते हैं और भौतिक अस्तित्व का अनुभव करते हैं। स्वर्गलोक अक्सर स्वर्ग के रूप में जाना जाता है। स्वर्ग लोक एक दिव्य क्षेत्र है जिसमें देवता और अन्य दिव्य प्राणी रहते हैं। पाताल लोक, यह पाताल लोक या Underworld है जिसमें राक्षस, नाग और अन्य प्रजातियां जैसे दानव, असुर और बाकी विभिन्न प्राणी रहते हैं। तपोलोक, तपोलोक एक ऐसा क्षेत्र है जहां तपस्वी, ऋषि और आध्यात्मिक साधक गहन आध्यात्मिक अभ्यास और ध्यान में संलग्न होते हैं। ब्रह्मालोक, यह हिंदू ब्रह्मांड विज्ञान में सर्वोच्च क्षेत्र है जहां भगवान ब्रह्मा अन्य प्रबुद्ध प्राणियों और अपने मानस पुत्रों के साथ रहते हैं। ऐसा माना जाता है कि इनमें से प्रत्येक लोक की अपनी विशेषताएं, समय का चक्र और अपने अलग नियम कायदे हैं। इसके अलावा हिंदू धर्म कर्म और पुनर्जन्म के सिद्धांतों को मानता है, जो कहता है कि प्राणी अपने कर्मों और आध्यात्मिक ज्ञान के आधार पर विभिन्न लोकों के बीच ट्रैवल कर सकते हैं। चलिए आपसे विदा लेते हैं। ऐसे और कंटेंट के लिए हमारे चैनल से जुड़ें और सब्सक्राइब करें। आपका मंगल हो, शुभ हो। हर हर महादेव।